जब कोई आपको बेपना महुबत करने लगता है तो ये तीन काउंट जरूर करता है इसलिए ये वीडियो आपके लिए खास है सचे प्यार को पहचानने के लिए हेलो फ्रेंट्स लावटिप सुटूप चनल में आप सपे का स्वागत नमबर तीन पर इमोशनल केरिंग अगर ये काम आपको बार बार दिखता है इमोशनल केरिंग कैसे करता है हो जैसे कि किसी ने आपकी मज़ा कुड़ाई लेकिन हद से ज़्याद आपका मूँ थोला भी गड़ गया आपको अच्छा नहीं लगा तब वो फिर अकेले में आपको कहते है कि यह असानी है यह गलत बात है आप तो अच्छे है वैसे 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 वो आपकी इमोशन को बैलेंस में करने की कोशिस करते हैं यह इमोशनल केरिंग है फिर आपके अंदर अगर कोई दर्द चिपा है डिप्रेशन है तो उसको बाहर निकलने में मदद करते हैं आपको रिलाक्स करने में मदद करता है आपके साथ बैठते हैं आपकी बाते सुनते हैं यह सब कुछ इमोशनल केरिंग है अगर इमोशनल क वो आपको अपने सपनों में देखते हैं और वो कहते भी है कि कल रात को हम सोए थे तो इस तरह की चीज़े थी कुछ अलग-अलगी चल रहा था लेकिन आप दिख रहे थे मुझे सपने में साथ में हम यह कर रहे थे वो कर रहे थे ऐसा था वैसा था वो कहते हैं तकि सपनों में देखना सिधी बात है, सपनों का मनोवज्ञान यही कहता है, कि जिस चीज का डर होता है, या जिस चीज की चाहना होती है, वो हमें सपनों में दिखाई देता है, अब यहां पर डर वाली तो कोई बात नहीं है, कि आपको सपनों में देखना मतलब डर है, ऐसा पता लगता है कि सच्चा प्यार है नमबर एक पर वो पहले ही समझ जाते है कि आपको क्या चाहिए ये भी एक बहुत ही अच्छी चीज है समझ्द्य जैसे तक है कई बार हम अपने सपनों में ये सुपते रहते हैं कि ऐसा हो जाए वैसा हो जाए लेकिन कोई ऐसा इंसान मिल जाए तो जो बीना बोले ही हमारी बाते समझ जाए हमारे काम समझ जाए हमें जो चाहिए वो करने लगे बीना बोले ही या फिर थोड़ा बोलते है तुरान पूरी बात समझ जाते है तो जो इंसान आपको क्या चाहिए वो समझ जाता है तो कहीं न कहीं दिरे दिरे हमें बहुत ज्यादा समझ रहा होता है जैसे हमारे पैरेंट्स हमको समझ थे वैसे ही वो इनसान हमें बहुत यो अब्जव किया है बहुत ही प्यार करता है इसलिए सारी चीज़े जल्दी समझ जाता है जो बहुत ही जफर्दस चीज है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये तीन काम आपके रिस्ते में हो रहे हैं तो बेपना महबत है वीडियो पूरा देखने के लिए दन्यवाद